Assalamualaikum, मेरा नाम मोहम्मद रेहान है और आप देख रहे हैं pharmacy technician academy YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम introduction to distribution and control of hospital medicine ये चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं hospital pharmacy की बुक का। तो स्टार्ट करते हैं, यानी कि हॉस्पिटल के अंदर ड्रग्स को डिस्ट्रीब्यूट करने के बेसिकली चार मेथड्स हैं। तो जैसे सबसे पहले individual prescription order system, complete floor stock, combination of one and two and unit dose method. सबसे पहले इंडिविजुअल प्रेस्क्रिप्शन ऑर्डर है, generally used by the small and private hospital because of the reduced manpower requirement and the desirability of individual service. बिल्कुल छोटे अस्पतालों में यूज़ होता है, जैसे जो क्लिनिक बेस्ड हॉस्पिटल्स होते हैं वहाँ पे ज़्यादातर यूज़ होता है। इसका एडवांटेज क्या है, फ़ायदा क्या है कि pharmacist directly reviews all medication order, provide for the interaction of pharmacist, doctor, nurse and patient, provide closure control of inventory. यानी कि फार्मासिस्ट जो है वो तमाम medicines को खुद ब खुद देख लेता है कि कौन सा मरीज़ कौन सी दवाई लेके जा रहा है, पेशेंट भी इतने ज़्यादा नहीं होते इसलिए। इसके बाद है complete floor stock system. Under this system the nursing station pharmacy carries both charge and non charge patient medication. Charge and non charge, charge patient वो होते हैं जिनको कोई भी मेडिसिन जो एडमिट हुए, जिनको कोई भी मेडिस कोई भी सर्विस दी गई, हॉस्पिटल सर्विस दी गई, हर सर्विस के बदले चार्ज किया जाता है। जबकि नॉन चार्ज पेशेंट वो होते हैं जो कि पर डे की बेस पे जिनको चार्ज किया जाता है, यानी कि पर डे पे चाहे वो जो कुछ भी करवाएं पर डे पे, जैसे हॉस्पिटल का कोई होता है कि इतना खर्चा पर डे का, तो उस हिसाब से उनको चार्ज किया जाता है। This system is used most often in government and other hospital in which charges are not made to the patient or when all inclusive rate is used for charging. वही बात आ रही है कि या तो यानी कि ऑल इंक्लूसिव रेट यानी कि तमाम चार्जेस को मिला के जो है पर डे चार्ज किया जाता है। For this system the two ways are currently in use, one is under supervision of nurse. अब इसमें जैसे हमने ऊपर पढ़ा, या तो यह नर्स के अंडर होगा या फिर ये hospital pharmacy के अंदर फार्मासिस्ट के अंडर होगा। इसके बाद combination of one and two, दोनों का कंप्लीट complete floor stock का और ये इंडिविजुअल प्रेस्क्रिप्शन का। This system utilize simultaneously an individual drug order system as primary means of dispensing along with the limited floor stock system. Is probably the most commonly used in hospitals today, यानी कि आज के दौर में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला यही है, दोनों को जो मिला के इस्तेमाल किया जाता है। And is modified to include the use of unit dose medication, और इसको मज़ीद भी मॉडिफाई किया जा रहा है ताकि ये unit dose method जो कि हम आगे पढ़ेंगे वैसा किया जाए। अब unit dose method क्या है? Unit dose medication are those medication which are ordered, packaged, handled, administered and charged in multiples of single dose unit containing a predetermined amount of drug or supply sufficient for one regular dose application or use.
ये इसमें क्या होता है जी, जो सिंगल डोज जो है उसकी मल्टीपल यूनिट्स बना दिए जाते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे एक मरीज़ को एक दिन में चार दफ़ा हमने कोई दवाई देनी है तो उसको पहले से जो है वो चार हिस्सों के अंदर डिवाइड करके ऑर्डर पैकेज पैक करके उसको हैंडल करके एडमिनिस्ट्रेट करके सब कुछ लेबल वगैरह सब कुछ करके जो है तैयार रखा जाता है। इसका क्या फ़ायदा है? Patient receive improved pharmaceutical service twenty four hours a day, यानी कि जब पहले से उसकी दवाई तैयार है किसी भी मरीज़ की तो वो ज़ाहिर बात है उसको अच्छी फार्मास्यूटिकल सर्विस मिलेगी। All dose of medication required at the nursing station are prepared by the pharmacy, allowing the nurse more time for direct patient care. यानी कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये फार्मेसी करेगी, फार्मेसी के अंदर होंगी, ये नर्स नहीं करेगी। और नर्स का काम सिर्फ ये रह जाएगा कि वो डायरेक्ट जो है पेशेंट की केयर करे, उसको ये दवाई बनाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। Allow the pharmacist to check a copy of the physician original order, reducing medication error. इसकी वजह से जो है जब ज़ाहिर बात है फार्मेसी में बन रही है तो फार्मासिस्ट खुद उसको देखेगा कि डॉक्टर ने क्या लिखा है और उसी हिसाब से जो है मेडिसिन देगा, जिसकी वजह से मेडिकेशन और एरर जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था पिछले चैप्टर में, वो उसका जो ख़तरा है वो कम हो जाएगा। Elimination duplication of orders and paper work at the nursing station and pharmacy. Duplication of order नहीं होगा, पेपर वर्क जो है नर्सिंग स्टेशन पे होगा या फार्मेसी पे हो जाएगा। तो ये सारा जो है इसका फ़ायदा है। अब आगे कंट्रोल ऑफ hospital medicine है। Drug control is among the most pharmacist is among the pharmacist most important responsibility, therefore adequate method to assure these responsibilities. Drug control जो है फार्मासिस्ट का काम है, तो इसके लिए जो मेथड यूज़ किए जाते हैं hospital pharmacy policies and procedure. Drug control begin with the setting of policy. Effectiveness of drug control system depend on the policy and procedure. जो पॉलिसी एंड प्रोसीजर बनाएंगे ज़ाहिर बात है उसी के ऊपर ये डिपेंड होगा। लॉज एंड रेगुलेशंस हैं। Pharmacist must be aware and and comply with the laws, regulation and standard related to drug control. जो लॉज रेगुलेशंस हैं उनको इम्प्लीमेंट करना इस फार्मासिस्ट का काम है। रिकॉर्ड कीपिंग है, यानी कि जब भी मेडिसिन आ रही है, जा रही है, किस किस को जा रही है, उसका जो है रिकॉर्ड रखना। इसके अलावा drug storage and inventory control है, यानी कि ड्रग को कहाँ स्टोर करना है, कितना स्टोर करना है और इसकी इन्वेंट्री को कि कितनी ड्रग कौन कौन सी medicine आई हैं उसकी जो इन्वेंट्री है उसका जो भी कंट्रोल रखना, ये भी फार्मासिस्ट का काम है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। किसी किस्म का कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।